Good morning everyone. Myself Dipal Shah. I will be taking your Hindi subject. Today I will teach you chapter 12. मैं pencil Hu. मैं pencil Hu मतलब ये pencil है। तो ये pencil अपने बारे में कुछ कह रही है। ओके तो आदमी जो ये नॉन लिविंग थिंग है pencil और वो अपने बारे में कुछ कह रही है तो उसको क्या कहते हैं? आत्मकथा। अपनी कथा कहती है वो। तो इसको क्या बोलते हैं? आत्मकथा। ओके तो मैं pencil Hu. उच्चारण अभ्यास, गृह कार्य, गडरिये, उपलब्ध, pencil, इंग्लैंड, मुस्कराते, आवाज़, श्रेय, कापी या कॉपी, ज़रूरत, फ्रांस, इरेजर, ऑस्ट्रेलिया, ड्राइंग, हडत, मुथ, शब्द पिटारा, गृह कार्य, घर के लिए दिया गया काम, ड्राइंग, चित्रकला, चित्रकार वह व्यक्ति जो चित्र बनाता है, इरेजर लिखे हुए को मिटाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली रबर की वस्तु। तो इरेजर तो आपको पता है कैसा होता है, आप जब pencil से लिखते हो तो किससे इरेज करते हो? इरेजर। ये आपका इरेजर और ये pencil. ओके, अंडरस्टैंड? तो आज हम किसके बारे में सीखने वाले हैं? pencil के बारे में, जो खुद अपने बारे में बोल रही है। सुहानी को अपना गृह कार्य करना था पर उसे pencil ही नहीं मिल रही थी। उसने हर जगह देखा, पढ़ने के लिए मेज पर, किताबों की रैक में, अपने बस्ते में, पर pencil उसे कहीं दिखाई नहीं दी। तभी सुहानी को एक आवाज़ सुनाई दी। उसने कहा, ध्यान से सुनो सुहानी, मैं यही हूँ। सुहानी ने मेज के नीचे झांक कर देखा तो देखती ही रह गई। वह सचमुच एक बोलने वाली pencil ही थी। pencil को बोलता देख सुहानी कुछ डर गई। डरो मत सुहानी, मैं तुम्हारी प्यारी pencil हूँ, मैं बोल भी सकती हूँ, pencil ने कहा। सुहानी ने pencil को हाथ में सॉरी हाथ में उठा लिया। वह बोली, अगर तुम बोल सकती हो तो मुझे अपने बारे में और भी कुछ बताओ। ओके, ये गर्ल चाइल्ड है, उसका नाम क्या है? सुहानी। तो उसको अपना गृह कार्य मीन्स होमवर्क करना था, लेकिन उसको pencil नहीं मिल रही थी। उसने कहाँ कहाँ देखा, पढ़ने की मेज पर, मतलब टेबल होता है ना आपका पढ़ने वाला, वो किताबों की रैक में और अपने बस्ते में देखा, पर उसे pencil कहीं नहीं दिखाई दी।
तभी सुहानी को एक आवाज़ सुनाई दी। उसने कहा, सुनो, मैं यही हूँ सुहानी। सुहानी ने मेज के नीचे झाँक कर देखा तो उसे क्या दिखाई दी? पेंसिल। और वो पेंसिल कैसी थी? सचमुच में बोलने वाली पेंसिल। तो सुहानी ने पेंसिल, पहले तो वो डर गई, तो पेंसिल ने उसे कहा, डरो मत, मैं तुम्हारी प्यारी pencil Hu, मैं बोल भी सकती हूँ। तो फिर सुहानी ने नीचे जाकर देखा और पेंसिल को उठा लिया और फिर कहा, अगर तुम बोल सकती हो तो अपने बारे में मुझे कुछ बताओ। तो अभी पेंसिल अपने बारे में सुहानी को कुछ बताएगी। तुम मेरे बारे में जानना चाहती हो? अच्छा तो सुनो, कहते हुए पेंसिल ने अपने बारे में बताना शुरू किया। मैं pencil Hu, मुझसे लिखना बहुत सरल है। यदि मुझसे लिखते लिखते कोई गलती हो जाए तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। इरेजर से झटपट मिटा लो और फिर से सही लिख लो। इसलिए आप सारे बच्चे मुझे बहुत पसंद करते हो। ड्राइंग में तो मेरा बहुत उपयोग है। कोई भी चित्रकार पहले मुझसे ही रफ स्केच करता है, सही बनने पर ही रंग भरकर उसे पूरा बनाता है। सही बनने पर ही रंग भरकर उसे पूरा करता है। तब मुझसे बना चित्र देखकर लोग दांतों तले उंगली दबा लेते हैं। पेंसिल ने कहा, जानती हो सुहानी, सैकड़ों साल पहले जर्मनी में ग्रेफाइट की चट्टानें मिली। लोगों ने जब इनकी सॉरी इनके टुकड़े को कागज़ या पत्थर पर चलाया तो कुछ निशान या लाइनें बन गई। फिर एक सौ पचास मतलब वन फिफ्टी ईयर्स साल बाद इंग्लैंड में शुद्ध ग्रेफाइट की चट्टानें मिली। उस समय वहाँ के गडरिये इन चट्टानों के पत्थरों का उपयोग अपनी भेड़ों पर निशान लगाने के लिए करते थे। पता है इन चट्टानों से मुझे बनाने का श्रेय किसे जाता है? फ्रांस के निकोलस जेट कांते और ऑस्ट्रेलिया के जोसेफ हडरमुथ ने सबसे पहले पेंसिल बनाने में सफलता पाई। अब मैं विविध खूबसूरत रंगों व डिज़ाइनों में उपलब्ध हूँ। मेरे रंग बिरंगे रूप को देखकर बच्चे मुझे हाथ में लेने के लिए मचल उठते हैं। पेंसिल ने कहा। पेंसिल की कहानी पेंसिल के ही मुँह से सुनकर सुहानी खुशी से झूम उठी। अभी पेंसिल ने क्या बताया? मुझे मुझसे लिखना बहुत सरल है। क्यों? आप भी जब छोटे हो तो आप पेंसिल से ही पहले लिखना शुरू करते हो ना? तो क्योंकि अगर आपने रॉन्ग भी लिखा तो आप इरेजर से उसको इरेज करते हो और पेंसिल से लिखोगे तो ही आपकी हैंडराइटिंग अच्छी आएगी, इसीलिए पेंसिल से लिखना शुरू करते हैं।
और कहाँ और उपयोग होता है पेंसिल का? ड्राइंग में। चित्रकार जो होते हैं वो ड्राइंग में पेंसिल का उपयोग करते हैं। पहले रफ स्केच बनाते हैं और फिर उसमें रंग भरते हैं। तो फिर पेंसिल बताती है कि मेरी शोध कहाँ से हुई? तो सैकड़ों साल पहले जर्मनी में ग्रेफाइट की चट्टानें मिली। तो ये जो ग्रेफाइट, ये जो लीड होती है ना पेंसिल की, वो किसकी बनी हुई होती है? ग्रेफाइट की। तो कहाँ से मिली ग्रेफाइट? पहले जर्मनी में से मिली। और फिर उसके टुकड़े पे टुकड़, उसका जो टुकड़ा होता है उसको लेकर कागज़ या पत्थर पर चलाया, तो फिर ऐसे मार्क होता है। तो ये क्या हो गया? पेंसिल हो गई। निशान बनाए पहले उन लोगों ने, लाइनें बनाए। फिर 150 साल बाद इंग्लैंड में शुद्ध ग्रेफाइट की चट्टानें मिली। उस समय वहाँ के गडरिये इन चट्टानों के पत्थरों का उपयोग अपनी भेड़ों पर निशान लगाने के लिए, जस्ट निशान लगाने के लिए ही उपयोग करते थे। फिर इस पेंसिल बनाने का श्रेय किसको जाता है पता है? फ्रांस के निकोलस जेट कांते और ऑस्ट्रेलिया के जोसेफ हडतमुथ को जाता है। और उन्होंने ये पेंसिल बनाने में सफलता प्राप्त की और ये विविध खूबसूरत रंगों व डिज़ाइनों में उपलब्ध है। और ये इसके रंग बिरंगे रंग बिरंगे रूप को देखकर बच्चे हाथ में लेने के लिए मचल उठते। पेंसिल ने कहा, पेंसिल की कहानी पेंसिल के ही मुंह से सुनकर कहानी सुहानी खुशी से झूम उठी। ओके, और फिर लास्ट में उसने अपनी प्यारी पेंसिल को प्यार से चूमा और मुस्कुराते हुए अपनी कॉपी पर लिखने लगे। Okay, understand? Thank you.